सूबे में रिसर्जंट रजिस्थान समिट के तैयारियां तीज हो गई है जैप्पूर में जहां रिसर्जंट राजिस्थान समिट का आयूजन होना है वहां आज UDF मंतरी राजपास सिंग श्रेखावत पहुँचे और तैयारियों का जाज़ा लिया अब बतादे कि जैपुर में 1920 रॉमेंबर को रिसर्जेंट राजस्तान समिट होना है इस समिट में देश विदेश को द्योग पती शामिल होंगे इस दोरान कई बड़े M.O.U होंगे रिसर्जेंट राजस्तान समिट का मकसद सुवब में बड़ा निवेशन लाना है अगेश को पूरा करने के मनद्धीक है और मैं समझता हूं कि रिसर्जेंट राजस्तान से पहले पहले जो जो टारगेट डिश्ज डिपार्ट्मेंट को दिये थे कोई सारे टार्गेट हम अच्छीव कर लेंगे के एक एलिवेटर रोड को छोड़ करते हैं एक एलिवेटर रोड का अच्छी में तमचाटन देकी इसको रिसर्जे नास्ता जो पहले पूरा कर दे यह काफी डिलेट परजेक्ट था, काफी तैजी से काम किया, वह तैजी से काम करने के बाव दूसकी क्वालेटी से सुकी कपरवाईज नहीं कहा रसकता, इसके डिस्पाइट अव अल अफ़र्ट्स एक उस काम को पूरानी कर पाएंगे, बाकि जो त्रे भी टागेट वेरियस स्थान के काला पानी, यानि बाढ़ मेर कर दिया जाएगा, और पुदादे पिछले कई महीनों से सिक्षा मंत्री को बहरोड के राज्यू के महाविद्याले में स्थाप द्वार राजनिती कर महाविद्याला का महाल बिगारने की शिकायती मिल रहे थी, इसके बाद सिक्ष अंग्लेजियों के टाइट नाड़ी बादी की सजा होती थी ने, बैसे होने राजस्तान का काला पानी है, बाद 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 मेर एक मिनिट में उचको बाद में रवाना कर दूना, बाद बाद में रवाना कर से लान्नू से गैंग्स्टर आनंद पाल के तीन गुर्गों के गिरफ तारी हुई है, एसोजी के पुछताच में आनंद पाल के गुर्गों ने कई बड़े फुलास से किये हैं, देखे हमारे सतर दिरों से खुली हवा में आनंद ले रहा आनंद पाल, लेकिन पुलीस के हाथ अब सक नहीं लगा कोई सुरा, हाँ इतना जरूर है कि गैंग्स्टर आनंद पाल को गिरफ तार करने के बारे में जब भी पुलीस से सवाल किये जाते हैं, तो पुलीस कारवाई के नाम पर चापे मारी करती है, और उसमें एक या दो छोटे मूटे गुर्गे को गिरस्तार कर लेती है, लेकिन खाकी के मुँपर तमाचा मार कर फरार हुए आनंद पाल का तो पता नहीं चलता, अब आनंद पाल को पकड़ने के लिए खाकी खाक चानते हुए लाड़नू कहुंची, तो मारे खुशी के मानों जूम रही हो, क्योंकि उसने तीन यूवकों को गिरस्तार किया है, और खाती दावा कर रही है कि पकड़े के तीन बदमाश आनंद पाल के गुर्गे हैं, लेकिन यहां भी पुलिस की नाकामी साफ दिखाई थी, क्योंकि कुक्या सुभाश मुंड भागने में काम्याब रहा है प्राइब को गंभीर चोट आई, हेड कॉंस्टेबल को चोट उस्वस लगी जब प्लिस कारवाई में बदमाश भागने की कोशिश कर रहे थे, बदमाशों ने हेड कॉंस्टेबल को टक कर मार दी गायल पुलिस कर्मी को अस्पताल में भरती करा गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है अब आप खुद ही तै कीजे कि ये पुलिस की काम्याबी है या फिर नाकामी को चुपाने के लिए की गई कारवाई क्योंकि सवाल अब भी यही है, ये गैंक्स्टर के बजाए गुर्गो की गिरफतारी पर पुलीस कब तक जश्न मनाती रहेगी लाडनों से हामिद बलकी समाचार प्लस नागोर के मकराना में पुलिस हिरासत में ये वक की मौत के मामले में समाचार प्लस के खबर कासार हुआ है मकराना के सीओ, अमरजीत, थानादीकारी और थाने में तैनाद, अन्य पुलिस कार्मियों के खलाब हत्या का मामला दर्श किया गया है लकी हत्यकान के आरोपी की पुलीस हिरासत में हुई मौत ने बवाल मचा दिया सवाल ऐसा कि आरोपी के खून से खाकी रंग गए खाकी पर खून के छीटे पड़े तो सवाल खड़े हो गए और उन सवालों का जवाद जानने जनता सडक पड़ा गए जनता ने सवाल किये तो हंगामा मच गया और अपनी नाकामी जिपाने में लगा सिश्टम सडक पर दोड़ने लगा पोशिश जनता की आवाद को दबाने की हुई लेकिन जनता किसी भी शर्ट पर राजी नहीं हुई हार कर खाकी के दो खलनाएकों के खिलाफ केस दर्ट किया गया मसलन अधी पुलिस अधिक्चक राम कुमार ने मकराना खस्दे के सीओ अमर जीद और मकराना धाना अधिकारी समेथ खाने में तैना कई पुलिस वालों के खिलाफ केस दर्ट कर लिए प्लीस पर अपने काले कालरों पर कारवाई करने में 36 घंटे लग गए वो भी तब जब जनता सड़क पर हंगामा कर रही और प्लीस यहां से वहां भाग रही करीब 36 घंटे तक शव अंतिन संसकार का इंतिजार करता है 36 घंटे मचे बवाल की वजह का कोई जवाब प्रशासन के पास नहीं है जिम्मेदार प्रशासन कारवाई में देरी के लिए जांच की बात कर रहा है लोगों के निकल एक अधी थी और वो 302 IPC के जहते हैं जो कस्टोडिल डेर था उसके बारे में अभी जागे तो प्लीस के नामजट किये गए हैं और कुछ आने बटाए गए हैं कुर गल्डी की जवाफाय में मान के हम प्लीस का ये हाल देखकर जहां जनता इंसाफ मांग रही थी और जिम्मेदार जहां की चादर डाल कर घूम रहे थी अब केस दर्द करने के बाद मिर्टा कांतिम संसकार करा दिया गया है लेकिन अभी भी वही सवाल जिन्दा है कि हिरासत में मौत का जिम्मेदार कौन क्या पीड़तों को कभी इंसाफ मिल पाएगा और सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या दोशियों पर कभी कारवाई हो पाएगी या फिर केस बस फाइलों पर दर्द होकर रह जाएंगी लागोर से यूनुत किसाफ़त समाचार प्लस कोटा में जुआरियों पर पुलिस के दविश्ट के दारा ने कीवक की मौत का संस्वनिखेज मामला सामने आया है मृता कीवक के परिजनों ने पुलिस पर हत्याख आरूप लगाया है गसाए परिजनों ने उद्योग नगर ठाने के सामने शाव रखकर प्रदशन किया आरूपी पुलिस के आर्मियों पर कारवाई की मांग की है मामला उद्योग नगर के धाकफल खेड़ी लाग्ते का है जहां पर जुवा खेलने के सूशना पर दबिश दोने गई पुलिस के आते जुवारियों पर अफ्रा तफ्री मजगे जुवा खेल रहा महंदर भी मौके सभागा इस दौरार महंदर की सांसे फुलने लगी और उसकी मौत हो गई पर जनों का आरोपे के पुलिस ने जुवे के नाम पर महंदर को जबरन दोड़ाया जिसने उसकी मौत हुई है वाके पुलिस उपादिक शक्त सेधान शर्मा के ने पोस्माटम रिपोर्ट के अधार पर कारवाई का धरुसा दिया तब जाकर लोग शांसे मासवारा के नौधामा ग्राम पंच्वायत में एक महिला को डायन वता कर कुछ लोगों ने मार पीट की उससाथ ही उसकी गर्वती बेटी को भी पीटा गया पुरा मामला क्या है इस रिपोर्ट में देखिए आपने कभी डायन देखी है नहीं देखी तो देखिए इसे अस्पताल के बिस्तर पर इलाज कराती ये महिला डायन है कुछ देर के लिए आपके जहन में ये सवाल तो आया होगा कि हम ये क्या कह रहे हैं लेकिन हम आपको बता देए कि समाच के एक तबके ने इसे डायन कहकर इतना पीटा कि इसे अस्पताल में भरती होना पड़ा और अभी भी भै इतना है कि घर जाने से खत्रा महसूस होता है पांसवाला में कलिंजुरा थाना शेत्र के नोगामा ग्राम पंचायत के चौबडा तलाई गाउं में इस महिला को डायन बताकर बुरी तरह पीटा गया और जब पीड़त महिला की गर्व बती बेटी नीरा उसे बचाने गई तो आरोपियों ने उसके सिर में लाटियों से वार करके बुरी तरह घायल कर लिया हम आपको बता दे कि पीड़त महिला की बेटी साथ महीनों के गर्व से है, सामाजिक होने का दिखावा करने वाले गाउं के लोगों ने पीड़ता की बेटी के बेट पे लाद मारी और डायन की बेटी गएकर पीटने लगी हकीकत तो ये है कि इन बाइलाओं के दर्द को पुलिस ने भी नहीं समझा और उन पांचो आरोपियों को पकड़ने में पुलिस ने कोई दिख्यस भी नहीं दिखाए जबकि पेड़त ने थाने में नाम दर्ज रेपोर्ट थी उनको साल पर से डाकड़ी डाकड़ी करके रोज दिन गाली देते रहते और लट कुछ अत्यार लेकर मारने आते तो मेरी सासु खेत में कुछ खेती का काम कर रही थी कायन बताकर पूरे परिवार को बुरी तरह से पीटा गया और पुलिस के कान पर जू तक नहीं रही क्यों ये सवाल है और जवाब मिलना ही चाहिए पासवाला से राजेश समाचाथ प्लस सिक्री के पारी थाना के A.S.I. पर बुज़र महिला के साथ दुर्वहबार कारुप लगा है सुमका गाउं के बुज़र महिला की जमीन पर गाउं के दबंगों ने कवजा किया जिसके शिकायत करने गई महिलार से A.S.I. ने भी बत सलुकी की कोट से लेकर कचहरी और 25 से लेकर ठाने तक हर जगा जमीन को लेकर जगड़ा मचा है जगड़ा इतना बड़ा है कि कोट में भी जमीन पर इस्टे लगाया हुआ है ताकि बैसला आने तक कोई इस्तेमाल न कर सके कोई इस पर निर्माण न करे लेकिन कहते हैं कि जब खाकी खलनायक बन जाती है तो सारे नियम छोटे पर जाते हैं काईबे खत्म हो जाते हैं सीकरी में यही हुआ जहां 75 साल की एमना की जमीन का लंबे वक्त से दबंगों से जगरा चल रहा था सालों से जमीन चौपट पड़ी है लेकिन अब दबंगों को पुलिस का साथ मिल गया है जिसके बाद दबंगों ने जमीन पर निर्मार कार शुरू करा दिया निर्मार का देओच जब बुजर्ग ने किया और वो दबंगों की शिकायत करने थाने पहुँची तो खागी का खौफनाग चेरा सामने आ गया अब शिकायत करें तो किस्ते और शिकपा करें तो कहां क्योंकि सवालों में वही खाती है जिसे जवाब देना है जिसके हाँ में सुरक्षा की गारंटी बताई जाती है और इंसाफ का रास्ता जिसकी चौकट से होकर जाता है जीकरी सर्शेलेंद्र कर समाचाथ प्लस अब बात दौसा की जहां पर देवर और जेट ने अपने भाई की पत्नी के इज़त को तार-तार कर दिया दोनोंने महिला को हवास का शिकार बनाया महिला अपनी इज़त बचाए तो कहा जब रिष्टे के बेड़िये गर में ही बैटे हो भाई समान देवर जब भावी पर गंदी नजर रखने लगे तो कैसे बचा जाए जेट जैसे पवित्र रिष्टे के बीच हवस हावी हो जाए तो कैसे बचा जाए क्या किया जाए कहां जाया जाए यह सवाल इसलिए क्योंकि दोसा में एक पती अपनी पत्नी के लिए इंसाफ मांग रहा है क्योंकि इसका बड़ा और छोटा भाई वैशी बन बैठे है और दोनों ने अपनी ही बीच वाले भाई की बीवी को निशाना बनाया रिष्टो के भवर में बेदर्दी और बेहयाई की हकीकत सब सामने आई तो सरयाम हो गए इस घर की इच्चत एक महीला का सम्मान और सिर्रिष्टो का जुग गया हवस की आग बुझाने के लिए हैवानों ने बहरवाड़ा इलाके के जंगलों को चुना वारदात के बाद दोनों और उपी फरार हो गए और खांकी जाच में लगी अब पुलीस मामले की तफ्तीश में जूटी है पीडित महिला का मेडिकल करवाया जा रहा है लेकिन सवाल यही है कि घर में बैटे हवस के भूके बेडियों से अबला बन चुकी नारी को कैसे बचाया जा दोसा से एचन पांडे समाचार प्लस दोलपूर से मालता को शर्मसार करने वाला एक मामला सामने आया है सैपोव इलाके के पारवाती नदी के पुल के नीचे एक नवजाद बच्ची का शौ मिला ग्रामिनक मताबिक शौक को जानोर पक्षी नोच रहे थे शौक की सूचना पर पुलिस भी पहुँची है शौक को मौचिन रखवाया है फिलाल पुलिस सरकारी और नीचे स्पतालों के प्रसूती रिकॉर्ड को खंगाल रही है ताकि नवजाद बच्ची के परिजनों का पता लगा कर मामले के जाच की जा सके तरक पर तारबंदी माई जमीन के मौवज़े को लेकर रहाद की खबर है लंबे वक्त से मौवज़े को खंगर्श कर रहे किसानों के लिए किंद्र राजमंत्री ने पहल किये राइस सिंग नगर आये निहाज संद मेगवाल ने भरुसा दिया है कि इस मसले कुले कर उनों ने राजिस सरकार से बात किया है और किसानों को जल्दी जमीन के बदले मौवज़े में लेगा अब पुतादे के सरहती जिले स्विगंगनगर बीकानीर बाडमेर जैसलमेर में सीमा परतारबंदी से में किसानों की जमीन जीरो लाइन तक आ गएती किंद्र सरकार किसानों को मौवज़े देने से इंकार कर चुकी है इसले किसान का आपके लंबे वक्त से मौवज़े किमांग कर रहे है निहाल सब में एकवाल के आश्वासन के बाड किसानों को कुछ आस नज़र आ रही है किसानों के लिए मौवज़े के रूप में हमारे सरकार से बाफ हुई है मौवज़े चाहतर के जो कंटिलिता जमीन आई थी उसका मौवज़े हमने कर ले 4 क्रोड रूपे किसानों को दे दिया था लकिन पाकिस्तान सीमा और कंटिलिता के लिए मौवज़े है उसके लिए सरकार से हमने बाफ दिये दिवारी के दिन शुख गंगरंगर के सरदी लाकों से पकड़े गए बंगला देशी नागरिकों से पूस्ताच में कई खुलासे हुए है समिक पजाच अजन्सियों में सामने आया कि इन लोगों को तारबंदी पार करवाने के कोशिश में बिलाल नाम के दलाल की भूमी का एहम है बिलाल ने इन बंगला देश्यों को तोरी चिप्पे पाकिस्तान के एवज़ में 35,000 और पिलिये थे पकड़े के बंगला देश्यों के पास से 22,000 रुपे भारती मुद्रा 45,000 रुपे पाकिस्तानी मुद्रा समित भारी तादार में विदेश्य करिंसी बरामत हुई है अलवर दिले में आवद खनन का खेल धड़ले से चल रहा है पुराने डेट की रॉयल्टी दिखा कर खरन माफिया फरशासन को भी उकुब बना रहे है जिससे सरकार को लाग रुपे का चुना लग रहा है इसका खुलासा सवक्त हुआ है जब खनीज बिभागर पुलिस की कारवाई में ट्रक से दो लाग रुपे के जुर्माना वसूला गया टीम ने इस दोरान एक ट्रक को जब्द किया है जो चाटन रुपर को रसी रवनने के रूप के दिखा रहा था कारवाई दर्ण ट्रक चालक मौके से फरार हो गया टीम ने ट्रक पर एक लाग बारह हजार का जुर्माना लगाया है चुरू में रेलवे ट्रक पर शौमलने से संसनी फाल गई बताय जा रहे के शौप पंजाम नेशनल बैंक के करमचारी का है जो वार्ड नंबर 24 का रहने वाला था परजोनों को मताविक वो रात को खाना खाने के बाद घर से टेहले निकलाता रात को वापस नहीं लोटा परजोनों ने करमचारी का शौप रेलवे ट्राक पर संदिक परिस्तिते में पाया फ़राल पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है बहाना कजबे में सुरजगा डोट पर एकिवा कश्चा उस संदिक परिस्तितियों मिला मिरतक बहाना के नोहर वाला मोहले का रहने वाला था वो बहाना में हलवाई का काम करता था परिस्तितनों ने हत्या के अश्चा जटाई है और शौप लेने से इंकार कर दिया है फ़रेसं अंगाश की बात पोलिस ने कohकम करा ख़न परिस्तितनों को सौप आये मुरत्क के पास ते शरव की बोटल्य मिली है पुलिसने मानला दर्च किया है जाट के जिमधारे थाना परफारी को स्वापी है दॉलपूर दिले के इस हपो थाना क्षितर में हुई बुज़ूर के हत्याक माअले का पुलिसने खुलासा करने का दावा किया है हत्याग मामले में पुलिस ने गाउं के चार लोगों को रहासत में लिया है पुलिस के माने हत्याग पुरानी रंजी के कार्म की गई है पुलिस ने हत्याकारण में परयोग किये गए चाको को वियारूपियों के निशान देही के आधार पर बरामफ किया है अपतादे की धन्ने का मेगला गाउं में बुज़र गोरे लाल खुश्वा की टाक्वों से गोत करत्या कर दी गए अलवर के तपकुड़ा में साफ सफाई की बात को लेका दुग उटों में फाइरिंग हुई है फाइरिंग में दस लोग जखमी हुए है फाइरिंग के सुचना पर पुलिस मौकिर पहुँची लेकिन फाइरिंग करने वाले फणार हो गए जिस चोरे से जगडा हुआ वो विचार है खोका जमा रहा था सबजी के लिए खोका जमा रहा तो एक लड़की उन्होंने तैयार करी और उस लड़की ने उस लड़के के तीन चैन मारी कमर में एक लड़की ने दूसरी पार्टी जिन्होंने गोली चलाई थी हमें पर उसने आके चैन से उस पे वार किया जी चैन से उसका हाथ पूरा यहां से खराब हो चुका उनके परिवार वाले आके उन्होंने कटे बंदूकों से गोड़ी चला दी, सभी के गोड़ी चर्र लगे हुए हैं, हाँ जी सभी होस्पिटल न भरती हैं बौ़ाना के सिंगाना थाना में किवाक को लूट का शिकार बनाए गया, बाइक सवार बाइक सवार बदमाशों ने पिक अफ वैन समय दो लाक रुपे के लूट को अंजाम दिया, दरसल इवाक विकास गुड़गाओं से कांट लॉट रहा था, पिक अफ वैन मुसका समान द लेकिन बादमाश को सुराग नहीं लगा है। लेकिन बादमाश को सुराग नहीं लगा है। लेकिन बादमाश को सुराग नहीं लेकिन बादमाश को सुराग नहीं लगा है। लेकिन बादमाश को सुराग है।